हम गोरी नंदन स्री गणे सिकी कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब देवों में सबसे पहले पूझे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज, मेरे मना दो बिगड़े काश कैसे जन्म हुआ गड़ पति का पहले तुमें बताएं, गोरा कच्छ में सिउगण तो जब तब आही जाएं एक दिन गोरा माता गई थी करने को अशना, बोली नंदी को रखना तुम गार पे अपना जाएं महलों के भीतर कोई भी आने ना पाएं, असनान ध्यान मेरा जब तक पूरा ना हो जाएं हात जोड कर नंदी ने कहां जैसा मा आदेश, लेकिन भोले नात आ गए करने को परवेश भोले नात को नंदी लेकिन रोक न पाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं क्यूं सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत्य जी महराज, मेरे बना दो बिगड़े काश हे गड़ पत्य जी महराज, मेरे बना दो बिगड़े काश गौरा ने कह नंदी से क्यों ना मानी मेरी बार बोले नंदी रोकूं कैसे खुद है बोले ना मन में गौरा मा के तो है एक विचारा आया अपने उबटन से माने है पुतला एक बनाया मंत्र सक्ती से पुतले में फूक दिये है प्राण सुब मुहूरत में मा गौरा ने रखा गड़े सहना बोली मा के अज्याकारी बन कर तुम रहेना है मेरा विश्वास मेरा तुम मानों के कहना हात जोड़ वो मा गौरा कोसी सिनवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियू में सब से पहले फूजे जाते हैं माल कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार फिर एक दिन गौरा माता गई करने को असना बिठा दिया गड़ पती बना कर पहरे पर दर्वान भोले नात फिर महलों में जाने को आते हैं बैठा कौन है वालक द्वार पे समझ न पाते हैं पूचा बोले नात ने कोन हो और कहां से आए अपना परचे गड़ पत ने भोले को दिया बताए करने लगे प्रवेस वो भी तर गड़ पत ने है रोका कहने लगे भोले क्यूं हमको तुमने है दोका हम खुद स्वामी गवरा के जब मरजी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब देयों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार बोले गणपत भोले को ये माता है आदे जब तक नहीं कहे माता ना आप करें प्रवे है विंती मेरी की वापिस आप लोट जाओ नन्दी से कहने लग भोले इसको जरा हटाओ नन्दी ने भी गणपत को है बार बार समझाया माने नहीं वो फिर नन्दी ने बल पर योग दिखाया बड़े ही बलसाली है गणपति नन्दी हारे है फिर तो स्यूगण उन्हें हटाने आगे सारे है सब मिल करके भी गणपति को हटा न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सब से पहले पूजे जाते हैं अल कथा सुनाते हैं हे गणपत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काच हे गणपत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काच फिर तो बोले नात ने सब देवों को बुलाया था सारे ही देवों ने गणपति को समझाया था हटे नहीं जब द्वार से वो तो किया है बल पर योग पांच सक्तियां इंद्र देव ने दी गणपति पे जोड़ लेकिन पांच सक्तियां भी कुछ काम ना आई थी लोट गई वो जब गणपति ने गटा चलाई थी फिर तो बोले नात कोन पे क्रोध हुआ भारी लेकर के तिरसूल आ गए स्वैम जटा धारी क्रोध में भर भोले अपना तिरसूल चलाते है पावन कथा सुनाते है तू सब देयों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कार वारिस फिर तिरसूल गर्तन हो गई थी न्यारी गौरा माने जब देखा तो रुदन किया भारी बोली की क्या किया अपने ये है भोले ना द्वार पाल ये बन के खड़ा था मान के मेरी बार लाल मेरे के दान तुम्हें वापिस होंगे लोटाने रो रो करे बिला पुमगवरा बात नहीं वो माने कहने लग भोले गनेश का खंडित सीस हुआ पीट घुमा कर सोई हो जो बच्चे से मौँ उस बच्चे का सीस तो हम गड़ पती को लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं तुम सब दियों में सब से पहले बूझे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही गड़ पती जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज ही गड़ पती जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज स्यूगण तो फिर गवरा माने लेने सीस पठाएं पीट गुमा सोई मा जिससे वो बालक न पाएं खोज खोज वो हार गए छानी दिसा सभी एक हतनी आई नजर थी उन सब को तो तभी हतनी के बच्चे की गर्दन वो तो ले आएं भोले नाथ ने वो गर्दन गर्दपति को है लगाएं लगी जुगज की गर्दन वो जिन्दा हो जाते हैं सबसे पहले मत पिता को सीस जुकाते हैं इसलिए तो गजानन भी ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे गर्दपति जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज एक दिन कर्तिक और गणेस में यूँ ही चल गई बात हम दोनों के मात पिता गवरा और भोले नात कर्तिक बोले मैं हूँ बड़ा और तुम छोटे हमसे फिर भी माने क्यों जाते हो उत्रम तुम सबसे तूछने इसी बात को वो ब्रह्मा के पास आए किन्तू उत्तर ब्रह्मा जी उन्हें ये ना दे पाए विश्णु जी सायद कर सकते इसका तो समधा बोले ब्रह्मा विश्णु जी को मुझसे ज्यादा ग्या विश्णु जी की शरण में फिर तो दोनों आते हैं पावन कथा सुनाते हैं यू सब दियों में सबसे पहले फूझे जाते हैं मुक था सुनाते हैं ही गड़ पत जी महलाज मेरे बना दो बिगड़े काच ही गड़ पत्रे महलार मेरे बना दो बिगड़े काच विष्णु जी तो दोनों को ही उत्तम बदलाए लेकिन उनके उत्तर ये सहमत ना हो पाए बोले विष्णु बोले देंगे इसका सही उत्तर पूछो ये प्रस्ण तुम तो उनसे ही जाकर दोनों लेकर प्रस्ण यही बोले के पास आए सुनकर प्रस्ण ये बोले जी भी है मुस्काए बोले इस ब्रह्मान्द का चक्कर उसे लगाना होगा उत्तम साबित करना है उसे पहले आना होगा अपने मयूर से ये सुनकर कार्ति कूड जाते है पावन कथा सुनाते है सब दियों में सबसे पहले पूजे जाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये गड़पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज ये गड़पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े काज उड़े जो कार्तिक तो गड़े से विवन में मुसकाए मुसक से तो पीछा मोर का किया नहीं जाए अपने गुत्ती बलका फिर तो है परियोग किया मात पिता का ही चक्कर गड़पत ने लगा दिया आप के ही चर्णों में मेरी सारी स्रिष्टी है कहने लगे भोले कि तुम्हारी दूर दिश्टी है लोट के जब कार्तिक आए तो देख के चकर आए कैसे मुझसे पहले ये ब्रह्मान्ट घुमाए भोले जी फिर उनको किस्सा सभी बताते है पावन कथा सुनाते है क्यूं सब दियों में सबसे पहले पूझे जाते है हम कथा सुनाते है हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज हे गड़ पति जी महराज मेरे बना दो बिगडे काज मात पिता के चर्मों में ही होता है संसार कार्तिक ने भी मान लिया है गनपति जी से हाँ भोले ने वर्दान दिया उत्तम कहलाओगे सब देवों से पहले गड़े से जी पूझे जाओगे सब देवों ने गनपति की बोली है जै जैकार इसलिए इनकी पहले पूझा करता संसार सद बुद्धी के मालक है गोरी नंदन ये गरेश सद सद बार नमन करता है तुमको फौझी सुरेश डियस पालिस कितने से वक महिमा गाते हैं पावन कथा सुनाते हैं क्यों सब देवों में सब से पहले फूझे जाते हैं अलक था सुनाते हैं हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात हे गड़ पत जी महराज मेरे बना दो बिगड़े कात